भारत, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड जैसे देशों के क्रिकेटर अक्सर मैदान में अपने जबरदस्त प्रदर्शन के साथ साथ अपनी लाइफ पार्टनर की वजह से भी चर्चा में बने रहते हैं। लेकिन पाकिस्तान एक ऐसा देश है जहां के क्रिकेटर बहुत कम अपनी वाइफ की वजह से चर्चा में रहते हैं। वहीं पाकिस्तान क्रिकेट फैंस भी अपनी पसंदीदा खिलाड़ियों के लाइफ पार्टनर के बारे में नहीं जान पाते। जहां शोएब मलिक, शाहिद अफरीदी जैसे कुछ एक नाम छोड़ दिए जाएं तो लोगों को ज्यादातर खिलाड़ियों की वाइफ के बारे में नहीं पता है। यही वजह है कि अगर किसी से पूछ दिया जाए कि मोहम्मद हफीज की वाइफ का नाम क्या है या उमर गुल, मोहम्मद आमिर, अहमद शहजाद जैसे बड़े पाकिस्तानी प्लेयर की वाइफ कौन है, तो ज्यादातर लोग कुछ नहीं बता पाते। शायद आप भी पाकिस्तान के 2-4 प्लेयर्स से ज्यादा के वाइफ्स के नाम नहीं जानते होंगे। अगर ऐसा है तो फिर इस वीडियो को आखिर तक देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको पाकिस्तान क्रिकेट टीम के एक दो नहीं बल्कि पूरे 20 खिलाड़ियों के लाइफ पार्टनर के बारे में बताने जा रहे हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन भी दबा लें ताकि हम आपके लिए इसी तरह के वीडियो और भी लाते रहें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और पाकिस्तान क्रिकेट टीम के टॉप 20 प्लेयर्स की वाइफ के बारे में जानते हैं। नंबर 20, अजहर महमूद। पाकिस्तान के बेहतरीन ऑलराउंडर में से एक अजहर महमूद की लव स्टोरी किसी फिल्मी कहानी से कम नहीं है। दरअसल 1999 में अजहर महमूद इंग्लैंड में वर्ल्ड कप खेलने गए हुए थे। इसी दौरान एक मैच के दौरान अजहर महमूद की नजर दर्शक दीर्घा में बैठी एक महिला पर पड़ी। वह महिला एक आम दर्शक की तरह मैच देखने आई हुई थी। पहली ही नजर में ये लड़की अजहर महमूद के दिल में बस गई और यहीं से दोस्ती का सिलसिला शुरू हुआ। रोज रोज के मेलजोल के बाद आखिरकार दोनों ने शादी कर ली। अजहर महमूद की वाइफ का नाम इब्बा कुरैशी है। ये इंग्लैंड की नागरिक हैं। वहीं अजहर महमूद ने भी बाद में इंग्लैंड की नागरिकता ले ली। यही वजह है कि जब पाकिस्तान टीम को आईपीएल में खेलने के लिए बैन कर दिया गया तब भी अजहर महमूद आईपीएल में खेलते हुए नजर आए, क्योंकि तब उनके पास इंग्लैंड की नागरिकता थी। अजहर महमूद 3 बच्चों के पिता हैं। फिलहाल अजहर महमूद अपनी फैमिली के साथ लंदन में रह रहे हैं। नंबर 19, शाहिद अफरीदी। दुनिया के बेहतरीन ऑलराउंडर में से एक पाकिस्तान के शाहिद अफरीदी की वाइफ का नाम नादिया अफरीदी है। शाहिद अफरीदी ने 21 अक्टूबर 2000 में शादी की थी। शाहिद अफरीदी पाकिस्तान के उन चुनिंदा खिलाड़ियों में से शामिल हैं जिनकी वाइफ किसी न किसी कारण से चर्चा में जरूर रहती हैं। वैसे बता दें कि इन दोनों की जोड़ी पाकिस्तान के हिट जोड़ियों में से एक है। शाहिद अफरीदी 5 बेटियों के पिता हैं। नंबर 18, अहमद शहजाद। वर्तमान समय में पाकिस्तान टीम के अहम बल्लेबाजों में से एक अहमद शहजाद ने 19 सितंबर 2015 को अपने बचपन की दोस्त सना मुराद से शादी की थी। इन दोनों की शादी ने पाकिस्तान में खूब सुर्खियां बटोरी थी, क्योंकि लाहौर में ये बड़ी शादी बड़े ही धूमधाम से हुई थी। इन दोनों की जोड़ी पाकिस्तान में खूब चर्चा में रहती है। नंबर 17, वसीम अकरम। क्रिकेट इतिहास में दुनिया के बेहतरीन तेज गेंदबाज में से एक और स्विंग के बादशाह कहे जाने वाले पाकिस्तान के वसीम अकरम की पहली शादी 1995 में हुमा मुफ्ती से हुई थी। दोनों की शादीशुदा जिंदगी काफी अच्छे से कट रही थी और दोनों दो बच्चों के माता पिता भी बन गए थे। सब कुछ ठीक चल रहा था कि 2009 के आसपास हुमा मुफ्ती की तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो गई और उन्हें इलाज के लिए चेन्नई के अपोलो अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। लेकिन सारी कोशिशों के बावजूद 25 अक्टूबर 2009 को चेन्नई के ही अस्पताल में वसीम अकरम की वाइफ की डेथ हो गई। पहली वाइफ की डेथ के 4 साल बाद वसीम अकरम ने 7 जुलाई 2013 को ऑस्ट्रेलिया मूल की शानयारा थॉम्पसन से शादी कर ली। फिलहाल ये दोनों एक बच्ची के माता पिता हैं। नंबर 16 उमर अकमल। अक्सर अपनी औसत विकेट कीपिंग की वजह से चर्चा में रहने वाले विकेट कीपर बल्लेबाज उमर अकमल की वाइफ का नाम नूर अमाना है। ये बात आप शायद ही जानते होंगे कि उमर अकमल की वाइफ नूर अमाना दरअसल पाकिस्तान टीम के लीजेंड पूर्व लेग स्पिनर अब्दुल कादिर की बेटी हैं। उमर अकमल और नूर अमाना की शादी अप्रैल 2014 में हुई थी। फिलहाल दोनों एक बच्ची के पेरेंट हैं। नंबर 15 इमाद वसीम। मौजूदा समय में इमाद वसीम पाकिस्तान टीम के लीडिंग स्पिनर हैं। इनकी वाइफ का नाम सानिया अशफाक है। सानिया अशफाक मूल रूप से ब्रिटिश नागरिक हैं। इमाद वसीम और सानिया की मुलाकात एक मैच के दौरान हुई थी। मैदान पर हुई पहली मुलाकात में ही दोनों ने एक दूसरे को दिल दे दिया। फिर फाइनली अगस्त 2019 में इन्होंने शादी कर ली। इन दोनों की शादी की खास बात यह थी कि इमाद वसीम ने बेहद ही सादगी के साथ इस्लामाबाद के शाह फैसल मस्जिद में बस निकाह किया था। नंबर 14 वहाब रियाज। पाकिस्तान टीम के तेज गेंदबाज वहाब रियाज की वाइफ जैनब चौधरी हैं। इन दोनों की शादी 2013 में हुई थी। दोनों भी अक्सर खास मौकों पर साथ दिखाई देते हैं। नंबर 13 सरफराज अहमद। लंबे समय तक पाकिस्तान टीम के कप्तान रहे विकेटकीपर बल्लेबाज सरफराज अहमद ने 2015 में सायदा खुशबहत से शादी की थी। सरफराज अहमद की वाइफ को बेहद ही कम मौकों पर मीडिया में देखा जाता है। ये अक्सर लाइमलाइट से दूर रहना ही पसंद करती हैं। नंबर 12 उमर गुल। पाकिस्तान के बेहतरीन तेज गेंदबाज में से एक उमर गुल ने 2010 में पाकिस्तानी मूल की लड़की और दुबई में रहने वाली डॉक्टर मरियम नक्श से शादी की थी। इन दोनों की शादी भी सादगी के साथ हुई थी। हाल ही में उमर गुल मार्च 2021 में तीसरे बच्चे के पिता बने हैं। नंबर 11 शोएब अख्तर। एक जमाने में अपनी आग उगलती गेंदों से बल्लेबाजों को दहशत में रखने वाले पूर्व पाकिस्तान तेज गेंदबाज शोएब अख्तर की वाइफ का नाम रुबाना खान है। इन दोनों की शादी 26 जून 2014 को हुई थी। नंबर 10 मोहम्मद आसिफ। मोहम्मद अमीर के साथ साथ मोहम्मद आसिफ भी लॉर्ड्स के मैदान पर मैच फिक्सिंग के दोषी पाए गए थे। इस कारण मोहम्मद आसिफ का करियर बहुत ही जल्द तबाह हो गया। खैर, इनकी वाइफ का नाम सानिया हिलाल है, जिनसे इनकी शादी 2010 में हुई थी। वकार यूनुस नंबर 9। अपने जमाने के दिग्गज गेंदबाज वकार यूनुस की वाइफ का नाम फारियाल वकार यूनुस है। वकार यूनुस की वाइफ पाकिस्तानी मूल की हैं, लेकिन ये लंबे समय से ऑस्ट्रेलिया में रहती हैं। वकार यूनुस का पूरा परिवार ही ऑस्ट्रेलिया में रहता है। इनकी वाइफ पेशे से एक फिजिशियन है। इन दोनों का एक बेटा है और दो बेटी है। नंबर 8 मिसबाहुल हक। पाकिस्तान के पूर्व खिलाड़ी मिसबाहुल हक की वाइफ का नाम उज़मा खान है। उज़मा खान और मिसबाहुल हक की शादी 2004 में हुई थी। अक्सर खास मौकों पर इन दोनों को साथ देखा जाता है। नंबर 7 कमरान अकमल। कमरान अकमल लंबे समय तक पाकिस्तानी टीम में बतौर स्पेशलिस्ट विकेट कीपर रहे, लेकिन ज्यादातर समय ये अपने खराब विकेट कीपिंग की वजह से चर्चा में रहते थे। कमरान अकमल की वाइफ का नाम आजिया इलियास है। इनकी शादी 2006 में हुई थी। नंबर 6 सोहेल तनवीर। दुनिया भर में अपनी अजीबोगरीब गेंदबाजी स्टाइल की वजह से मशहूर सोहेल तनवीर ने 2011 में कोमल खान से शादी की थी। कोमल खान अक्सर अपनी खूबसूरती की वजह से चर्चा में बनी रहती हैं। वो जहां भी जाती हैं सबकी नजरें इन्हीं पर होती हैं। अक्सर सोहेल तनवीर अपनी वाइफ के साथ खास इवेंट में नजर आते हैं। नंबर 5 हसन अली। अगर आप सोच रहे हैं कि शोएब मलिक इकलौते खिलाड़ी हैं जिन्होंने भारतीय लड़की से शादी की है तो आप गलत हैं। दरअसल वर्तमान समय में पाकिस्तान टीम के अहम तेज गेंदबाज हसन अली ने भी एक भारतीय महिला से शादी की है। हसन अली की वाइफ का नाम शामिया आरजू है। वैसे तो सामिया आरजू भारत की हैं, लेकिन इन्होंने अपनी पढ़ाई एरोनॉटिक्स इंजीनियरिंग में इंग्लैंड से पूरी की है। वहीं इनका परिवार आमतौर से दुबई में रहता है। फिलहाल हसन अली की वाइफ फ्लाइट इंजीनियर के तौर पर एमिरेट एयरलाइंस में काम करती हैं। इसी फ्लाइट में हसन अली से इनकी पहली मुलाकात हुई थी। बाद में इन दोनों ने 2019 में शादी कर ली। नंबर 4 अजहर अली। वर्तमान समय में पाकिस्तान टेस्ट टीम के कप्तान अजहर अली ने फरवरी 2007 में नाइला अजहर से शादी की थी। नाइला अजहर और अजहर अली दोनों बचपन के दोस्त थे। फिर समय के साथ इन दोनों की दोस्ती गहरी होती चली गई और आखिरकार इन दोनों ने अपनी दोस्ती को रिश्ते में बदलकर शादी कर ली। इन दोनों के 3 बेटे हैं। नंबर 3 मोहम्मद आमिर। अपनी तूफानी गेंदबाजी से एक समय दुनिया भर में सुर्खी बटोरने वाले मोहम्मद आमिर ने उस समय अपने फैंस को तगड़ा झटका दे दिया जब यह पता चला कि उन्होंने मैच फिक्सिंग की थी। मैच फिक्सिंग के कारण आमिर को क्रिकेट से बैन कर दिया गया था। खैर कुछ साल बाद उन पर से बैन हटा दिया गया और उन्होंने क्रिकेट में वापसी भी की। आमिर के लाइफ पार्टनर की बात करें तो इन्होंने पाकिस्तानी मूल की एक ब्रिटिश लड़की से शादी की है। इनकी वाइफ का नाम नरजिस खातून है। इन दोनों की शादी 2016 में हुई थी। वहीं 2017 में मोहम्मद आमिर एक बच्ची के पिता भी बने थे। नंबर 2 मोहम्मद हफीज। मोहम्मद हफीज की गिनती पाकिस्तान के बेहतरीन क्रिकेटर में की जाती है। उन्होंने अपने जबरदस्त खेल से कई मौकों पर पाकिस्तान को जीत दिलाई है। पाकिस्तान टीम के मोहम्मद हफीज प्रोफेसर के नाम से जाने जाते हैं। इनके लाइफ पार्टनर की बात करें तो उन्होंने 2007 में नाजिया हफीज से शादी की थी। नाजिया भी क्रिकेट की बहुत बड़ी फैन है और अक्सर क्रिकेट के बारे में अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स पर लिखती रहती हैं। इनका भी फैन फॉलोइंग सोशल मीडिया पर अच्छी खासी है। वहीं अक्सर हाफिज के साथ इन्हें इवेंट्स में भी देखा जाता है। हाफिज और नाजिया के कुल 3 बच्चे हैं। नंबर 1 शोएब मलिक। अगर आप एक सच्चे क्रिकेट फैन होंगे तो शायद आपको ये बताने की जरूरत नहीं कि शोएब मलिक की वाइफ का नाम क्या है। शोएब मलिक ने एक ऐसी शख्सियत से शादी की जो आज भी खेलों की दुनिया में शोएब मलिक से ज्यादा बड़ा नाम है। जिन लोगों को नहीं पता उन्हें बता दें कि शोएब मलिक ने भारतीय टेनिस स्टार सानिया मिर्जा से शादी की थी। सानिया मिर्जा और शोएब मलिक की पहली मुलाकात ऑस्ट्रेलिया में 2009 में हुई थी। 2009 में शोएब मलिक ऑस्ट्रेलिया दौरे पर आए हुए थे, पाकिस्तान टीम के साथ थे। वहीं सानिया मिर्जा ऑस्ट्रेलिया ओपन में भाग लेने गई हुई थी। कुछ ही दिनों के मुलाकात के बाद दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया और अप्रैल 2010 में दोनों ने शादी कर ली। सानिया मिर्जा और शोएब मलिक की जोड़ी पाकिस्तान और क्रिकेट ही नहीं बल्कि दुनिया भर में सबसे चर्चित खिलाड़ियों की जोड़ी में से एक है। सानिया मिर्जा और शोएब मलिक का एक बेटा भी है।
तो इस वीडियो में इतना ही। इनमें से सबसे खूबसूरत जोड़ी आपको किस खिलाड़ी की लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही पाकिस्तान टीम से आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है वो भी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करते हुए शेयर भी करें ताकि हम आपके लिए इस तरह के वीडियोस और भी लाते रहें। अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ ही बेल आइकन भी दबा लें ताकि हमारे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे और आपसे हमारी कोई भी वीडियो मिस ना हो। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद।